आप सभी का आपके अपने YouTube channel Sourabh Talks में स्वागत है। आज की इस वीडियो में मैं आप सभी छात्र छात्राएं जो भी जैक बोर्ड में क्लास ट्वेल्थ में उन सभी छात्र छात्रों के लिए आपके मॉडल सैंपल पेपर जो आया हुआ है उसका सेट वन का डिस्कशन लेकर आया हूँ कि आप सभी छात्र छात्राएं अपना सेट वन का डिस्कशन में देखिए कितने आपके मार्क्स आ सकते हैं एग्जाम में, कितने नहीं। ठीक है, तो पूरा वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को आप लाइक कर दीजिए, चैनल पर न्यू आए तो चैनल को Subscribe करिए। अगर अगर आपको मॉडल सेट पेपर वन का आपका पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मिलेगा, अगर आप चाहे तो वहाँ जुड़ जाइए। इसके बाद अगर आपको सैंपल पेपर चाहिए ये तो आपको वहाँ पर मैं प्रोवाइड कर दूंगा। ठीक है, तो चलिए हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए, ये आपका लिखा हुआ है कि झारखंड शैक्षणिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद रांची झारखंड प्रथम शाब्दिक परीक्षा यानी आपका फर्स्ट टर्म का 2021 से 22 सेशन मॉडल प्रश्न पर देख पा रहे सेट वन, यानी मैं आपको सिर्फ इस वीडियो में सेट वन का डिस्कस करूंगा। कक्षा ट्वेल्थ क्लास ट्वेल्थ का विषय भौतिकी यानी आपका फिजिक्स का ये टॉपिक है। ठीक है, समय आपको एग्जामिनेशन में डेढ़ घंटे मिलने लिखा हुआ देखिए वन आवर एक घंटा तीस मिनट, और आपको इसमें टोटल मार्क्स मिलेंगे थर्टी फाइव, यानी आपको क्लास ट्वेल्थ में जो भी छात्र छात्र फिजिक्स में आपको यहाँ पर मार्क्स मिलने वाले सेट पेपर वन में थर्टी फाइव मार्क्स मिलने वाले। ठीक है, आपको कुछ यहाँ इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं, आप इंस्ट्रक्शन को पढ़ लीजिए क्योंकि आपको इंस्ट्रक्शन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि सभी प्रश्नों के उत्तर अनिवार्य, यानी सारे के सारे क्वेश्चन के जवाब आपको लिखना अनिवार्य है। ठीक है, फिर आपका है कि कुल पैंतीस प्रश्न है, आपको टोटल नंबर क्वेश्चन जो है थर्टी फाइव है। प्रत्येक प्रश्न के लिए एक अंक निर्धारित, यानी आपको हर क्वेश्चन के लिए एक अंक मिलने वाला है। फिर अगला है कि प्रत्येक प्रश्न के चार विकल्प दिए गए, यानी आपको हर क्वेश्चन के चार ऑप्शन दिए गए हैं, यानी जैसा एमसीक्यू पैटर्न सेट होता है उसी तरह आपको दिया हुआ है। ठीक है, अगला है फिर हमारा कि सही विकल्प का चयन कीजिए कि आपको जो राइट आंसर है उसे आपको टिक करना है। गलत उत्तर के लिए कोई अंक नहीं काटे जाएंगे, आपका गलत अगर हो जाता है तो आपको कोई नेगेटिव मार्क यानी आपको कोई एक्स्ट्रा मार्क्स नहीं काटे जाएंगे। ठीक है, तो ये बेसिक आपको जानकारी चाहिए थी कि आपको किस तरह आप टिक करिए कोई चीज़ को। ठीक है, अब हम मैं आपको शुरुआत करता हूँ क्वेश्चन का। पहले बता दूं कि आपको दोनों लैंग्वेज अवेलेबल है, बाइलिंगुअल है, इंग्लिश प्लस हिंदी दोनों अवेलेबल है। तो अब आप सभी छात्र छात्राओं को इसमें कोई दिक्कत नहीं होने वाली। ठीक है, तो पहला जो हमारा सवाल है कि if the distance of a point from a positive charge increases, ठीक है, the value of the potential at the point increases, option number B decrease, may increase और डिक्रीज और रिमेन द सेम. ठीक है, और हमारा इसी को अगर हिंदी में कहें तो यदि धन आवेश से किसी बिंदु की दूरी बढ़ जाती है तो बिंदु पर विभव का मान बढ़ सकता है, ठीक है, घट सकता है, बढ़ या घट सकता है या फिर वही रहेगा। तो आप सभी छात्र छात्राएं मालूम होना चाहिए कि इफ द की अगर जो पोटेंशियल का वैल्यू रहता है, ठीक है, इस पॉइंट पे क्या होता है वो हमेशा डिक्रीज करता है, इसलिए इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर बी डिक्रीज होगा। हिंदी में इसे टिक करेंगे तो हम घट सकता है। ठीक है, अब हमारा जो अगला सवाल है कि two charge spheres are separated at a distance d, exert a force F on each other. If charges are double, यानी चार्जेस को डबल किया जा रहा है, and distance between them is double, यानी चार्ज को डबल किया साथ साथ उनके बीच के डिस्टेंस को भी डबल किया जा रहा है, देन द फोर्स इज, तो उस उस जगह पर लगने वाला फोर्स का वैल्यू क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए सिर्फ एफ होगा, फिर एफ बाई टू होगा, option number C F by four होगा या फिर फोर एफ होगा। और हिंदी में कहे तो दो आवेश वाले गोले हैं, एक दूसरे पर डी दूरी पर एक दूसरे पर एफ बल लगाते हैं। ठीक है, और यदि आवेशों को दुगना यानी आवेश जो है उसको दुगना कर दिया जाए और उनके बीच की दूरी को क्या कर दिया जाए, फिर दुगना कर दिया जाए, तो लगने वाला बल क्या होगा आपका एफ ही होगा, फिर एफ बाई टू होगा या एफ बाई फोर होगा या फिर फोर एफ होगा। तो आप सभी छात्र छात्राओं आप इसे आराम से बैठ के डिस्कशन करिए। अगर आपको चाहिए, ठीक है, अगर आपको चाहिए एक एक क्वेश्चन डिस्कशन चाहिए तो मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे, हमारा एक YouTube Channel है, ठीक है, new way academy के नाम से। अगर आप सभी छात्र छात्राओं को फुल डिस्कशन चाहिए, फिजिक्स का हो, केमिस्ट्री का हो, मैथ का हो, ठीक है, साइंस के जितने टॉपिक, अगर आपको फुल डिस्कशन चाहिए तो आप हमारे चैनल को Subscribe कर लीजिए और कमेंट सेक्शन में लीजिएगा सर हमें फुल डिस्कशन चाहिए हर क्वेश्चन का, तो मैं आपको वहाँ पर प्रोवाइड कर दूंगा। तो आप वहाँ पर हमारे new way academy चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो फिलहाल इसका जो आंसर होगा वो होगा आपका सिर्फ एफ होने वाला है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला जो सवाल हमारा कि the relation between electric field, ठीक है, E and potential V, electric field E and potential, potential V के बीच में क्या आपका रिलेशन होता है? ई बराबर minus D V D X, E बराबर D V by D X, V बराबर D E by D X, या फिर वी बराबर D E P D E by D V, ठीक है। अब इसी को हिंदी में कहा जाए तो विद्युत क्षेत्र ई और संभावित भी के बीच संबंध है। ए ऑप्शन दिया हो ई बराबर माइनस डी वी, ठीक है। हिंदी और इंग्लिश में ऑप्शन में कोई फर्क नहीं पड़ने वाले, तो आप इसे हिंदी में पढ़िए चाहे इंग्लिश में पढ़िए, इससे कोई फर्क नहीं, ठीक है। तो देखिए इसका जो करेक्ट आंसर होता है वो आपको मालूम होना चाहिए ई बराबर क्या होता है, minus D B by D X, इसलिए ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। हिंदी वाले छात्र छात्रा भी टिक कर लीजिएगा इसे। अगला जो हमारा क्वेश्चन है कि a positively charge glass rod attract an object, ठीक है, एक positively charge glass rod attract object, the object must be negatively charge, neutral, either negatively charge और न्यूट्रल, या फिर अमैग्नेट, ठीक है। एक धनावेशित कांच की छड़ किसी वस्तु को आकर्षित करती है, वस्तु होनी चाहिए ऋण आवेशित, अनावेशित, या ऋण आवेशित या अनावेशित, या फिर एक चुंबक होना चाहिए। तो देखिए इसका जो आंसर होगा वो होगा नेगेटिवली चार्ज, द जो ऑब्जेक्ट होगा वो आपका क्या होना चाहिए, ऋण आवेशित होना चाहिए, इसलिए ऑप्शन नंबर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला हमारा है if a dielectric be introduced between plates of a parallel plate capacitor then the value of its capacitance, ठीक है, डिक्रीजेस, इंक्रीजेस, रिमेन सेम या फिर नन। यानी यदि एक समांतर प्लेट संधारित्र की प्लेटों के बीच एक परावैद्युत डाला जाए तो उसकी धारिता का मान क्या होता है, घटता है, बढ़ता है, वही रहता है, या इनमें से कोई नहीं। तो आप सभी छात्र छात्राओं को मालूम होना चाहिए कि इसका जो मान है वो बढ़ता है, यानी इंक्रीजेस इसका सही आंसर हो जाएगा और हिंदी में बढ़ता है, ठीक है। अगला हमारा है कि Ohm law, Ohm's law is valid when the temperature of the when the temperature of the conductor, Ohm's law कब वैलिड होता है, जब टेम्परेचर कंडक्टर का जो टेम्परेचर होता है वो क्या होता है, वेरी लो, वेरी हाई, ठीक है, या फिर वेरिंग या फिर कांस्टेंट। तो आपको मालूम होना चाहिए कि जो ओम लॉ है, ठीक है, तभी मान्य होता है जब उसका मान क्या होता है, टेम्परेचर, जो कंडक्टर का जो टेम्परेचर होता है वो कांस्टेंट होता है, इसलिए ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर हो जाएगा, हिंदी में कहते हैं इसे स्थिर हो जाएगा, ठीक है। अगला जो हमारा है कि the example of a non ohmic resistance, यानी आपका एक गैर ओमिक प्रतिरोध का उदाहरण, इसमें कौन सा एग्जाम्पल है, copper wire, filament lamp, carbon resistor या फिर डायोड। आप हिंदी में भी जानते होंगे इसे क्या कहा जाता है, ठीक है। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा, एक नॉन ओमिक रेजिस्टेंस क्या है यहाँ पर, डायोड है, ठीक है, यानी ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर हिंदी में भी, ठीक है।
देखिए तो अगला जो हमारा सवाल है कि Kirchhoff first and second law for electrical circuit, Kirchhoff का जो फर्स्ट और सेकंड लॉ है, ठीक है, are consequence for conservation of energy के लिए है, conservation of electric charge and energy respectively है, या फिर कंजर्वेशन ऑफ इलेक्ट्रिक चार्ज के लिए, या फिर neither conservation of energy not electric charge के लिए। तो आप सभी छात्र छात्रा मालूम होना चाहिए कि जो किरचॉफ का फर्स्ट और सेकंड लॉ है इलेक्ट्रिक सर्किट के लिए वो किस पे है, conservation of charge and electric charge, ठीक, conservation of electric charge and energy के लिए। तो ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। हिंदी में कहें तो क्रमशः विद्युत आवेश और ऊर्जा का संरक्षण के लिए हो जाएगा, ठीक है। अब हमारा है कि the number of electron for one coulomb of charge, ये आपको मालूम होना चाहिए कि नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन एक कूलम चार्ज के लिए कितने होते हैं। इसका डायरेक्ट मैं आपको आंसर बता देता हूँ कि six point two five into ten to the power eighteen, ये वैल्यू डायरेक्ट वैल्यू है, इसलिए मैं आपको ऑप्शन डायरेक्ट टिक कर देता हूँ कि ऑप्शन नंबर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला जो हमारा है कि a charge Q is enclosed by a Gaussian spherical surface of radius R, ठीक है। If the radius is double, अगर रेडियस को डबल किया जा रहा है तो जो आउटवर्ड इलेक्ट्रिक फ्लक्स होगा उसका वैल्यू क्या होगा, increases to decreases to half, increases four times, remains unchange या फिर डबल। अगर हिंदी में कहे तो एक आवेश है जिसका क्यू त्रिज्या आर की एक ग्राउसी गोलाकार सतह से घिरा हुआ है, यदि त्रिज्या को दुगुना कर दिया तो बाहरी विद्युत प्रवाह क्या होगा, घटकर आधा हो जाता है, चार गुना हो जाता है, अपरिवर्तित रहता है या फिर आपका दोगुना हो जाता है, ठीक है। तो आपको मालूम होना चाहिए कि इसका जो वैल्यू है, ठीक है, वो अनचेंज होता है, यानी कोई चेंज नहीं होने वाला है। तो option number C correct answer है। और ऑप्शन नंबर, ठीक है, यहाँ पर उल्टा क्या हुआ है कि बी का सी दिया, यहाँ पर बी नहीं होगा, रिमेन्स अनचेंज इसका सही आंसर है। अगला जो हमारा है कि the specific resistance of a rod of copper as compare to that of thin wire of copper is less, more, same, depends upon the length and area of cross section of the wire. Hindi में कहे तो देखिए तांबे के पतले तार की तुलना में तांबे की छड़ का जो विशिष्ट प्रतिरोध क्रम होता है, अधिक होता है, वही होता है, या तार के अनुप्रस्थ काट क्षेत्र और लंबाई पर निर्भर करता है। तो देखिए इसका जो आंसर होता है वो होता है कम होता है, जो आपका वैल्यू होता है, ठीक है, कॉपर रेट का, वो क्या होता है, कम होता है, इसलिए ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा लेस। और हिंदी में से टिक कर लेंगे हम लोग कम को, ठीक है। अब हमारा जो अगला क्वेश्चन है, देखिए ये भी डायरेक्ट क्वेश्चन है कि आपको मालूम होना चाहिए कि जो इलेक्ट्रिक फ्लक्स है उसका जो यूनिट होता है टी होता है, ठीक है, ऐसा यूनिट पूछा गया है, एन होता है, वी होता है, वी एम होता है। जो विद्युत फ्लक्स है हिंदी में कहते तो कैसा मात्रक टी है, एन है, वी है, या फिर हमारा वी एम। तो आपका मालूम होना चाहिए कि इसका जो आंसर होता है वो वी एम होता है, यानी option number D correct answer है। अगला सवाल हमारा a wire P is half the diameter, एक वायर पी है जिसका डायमीटर के हाफ है, and the half the length of a wire Q of similar material, the ratio of resistance of P to that of Q. Resistance निकालना है वो क्या, रेशियो निकालना है रेजिस्टेंस किसका, पी और क्यू का, ठीक है, four is to one, eight is to one, two is to one और वन इज टू टू। देखिए ये क्वेश्चन आपको कैलकुलेट करना पड़ेगा, कैलकुलेट करना है तो देखिए आपको पूरी इसको सॉल्व करना पड़ेगा। अगर मैं आपको यहाँ सॉल्व करके बताऊंगा तो आपका जो ये वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा। तो अगर आपको चाहिए कि हर सर कि हर क्वेश्चन का मैं आपको सॉल्यूशन प्रोवाइड कर दूँ तो आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा, मैं आपको जो हमारे न्यू YouTube channel है, ठीक है, न्यू YouTube channel, वहाँ पर मैं आपको सारे के सारे जो सॉल्यूशन है वो प्रोवाइड कर दूँ new way academy पे, वहाँ पर ज्वाइन हो सकते हैं, ठीक है। तो इसका जो अभी करेक्ट आंसर मैं आपको बता देता हूँ कि टू इज टू वन इसका करेक्ट आंसर है। आप घर में चाहे तो सॉल्व कर लीजिएगा आराम से।
अगला जो हमारा है कि name the material which give less resistance with increase in temperature. उस पदार्थ का नाम बताइए जो तापमान वृद्धि के साथ कम प्रतिरोध, ऐसा जो हमको मटेरियल बताना है जो जैसे टेम्परेचर बढ़ेगा उसका प्रतिरोध क्या हो जाता है, रेजिस्टेंस जो होता है कम हो जाता है। सोना है, चांदी है, सिलिकॉन है या फिर आपका मरकरी है। तो देखिए इसका जो आंसर होगा वो होता है आपका सिलिकॉन, इसलिए आंसर हो जाएगा सी। अगला जो हमारा सवाल है कि an electron enters perpendicular to uniform magnetic field, the path of the electron will be circular, parabolic, linear या स्पाइरल। तो देखिए एक इलेक्ट्रॉन एक समान चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत प्रवेश करता है, इलेक्ट्रॉन का पथ क्या होगा, वृत्तीय, परवलयिक, रैखिक या समतल। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा आपका सर्कुलर, यानी हो जाएगा आपका वृत्तीय। तो ऑप्शन नंबर ए आपका जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला जो सवाल है हमारा कि इफ ई ए, ठीक है, be the electric field strong strength of a short dipole at a point on the axial line and E that on the equatorial line at the same distance, then E बराबर टू ई ए, ई ए बराबर टू ई ए, ई ए बराबर ई या फिर नन ऑफ दिस। तो आप बताइए इसमें से क्या आपका करेक्ट आंसर हो सकता है। अगर ई ए अपनी अक्षीय दूरी पर एक बिंदु पर एक छोटे द्विध्रुवीय की विद्युत क्षेत्र की ताकत है और ई ए समान दूरी पर भूमध्य रेखा पर है, तब देखिए कौन सा आंसर टिक होगा। तो देखिए इसका जो आंसर होगा वो हो जाएगा आपका ई ए बराबर हो जाएगा टू ई ए, ठीक, यानी हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर। तो यहाँ पर हम टिक कर लेंगे इसे। देखिए अगला सवाल है कि टू पैरेलल कंडक्टर, ठीक है, carrying current in the same direction will be, दो पैरेलल कंडक्टर है, दोनों में करंट है और सेम डायरेक्शन में जा रहे हैं, तो अट्रैक्ट करेंगे आपका, रिपेल करेंगे, नाइदर अट्रैक्ट नाइदर रिपेल या फिर नन ऑफ दी। तो देखिए इसको, इसका आपको मैंने आंसर माना कि दो पैरेलल कंडक्टर सेम डायरेक्शन जाएंगे तो वो दोनों एक दूसरे को क्या करते हैं, अट्रैक्ट करते हैं, इसलिए आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा सही। अगला सवाल है हमारा कि the unit of capacity of a capacitor, आपका जो कैपेसिटर का यूनिट होता है कि इसका कैपेसिटी क्या होता है, वोल्ट, न्यूटन, फैरेड या फिर आपका एम्पियर। आपको मालूम है कि संधारित्र की जो मात्रा होता है वो क्या होता है, आपका फैरेड होता है, इसलिए ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है हमारा according to Ampere circuital law, तो आपको एम्पियर सर्किटल लॉ पढ़ा है, इसलिए मैं आपको इसका डायरेक्ट आंसर बताऊंगा कि इसका क्या आंसर होता है। बी डी एल बराबर क्या होता है, म्यू नॉट आई होता है, इसलिए ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। हिंदी में जो छात्र छात्र हैं इसे टिक कर लीजिएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। अगला सवाल देखिए ये भी बनाने वाला है, समझने वाला है, तो आपको हमारे new way academy channel पे मिल जाएगा डिस्कशन, अगर चाहते हैं तो वहाँ पर आप कमेंट सेक्शन में बताइए कि हाँ डिस्कशन चाहिए, तो मैं आपको वहाँ पर सॉल्यूशन प्रोवाइड कर दूंगा। तो a charge Q is moving in a uniform magnetic field such that velocity V is perpendicular to B, then the force acting on the charge, एक आवेश है, ठीक है, एक समान चुंबकीय क्षेत्र में घूम रहा है, जैसा कि वेग भी बी के लंबवत है, तो आवेश पर लगने वाला जो बल होगा जीरो होगा, क्यू भी बी होगा, क्यू बी बाई भी होगा, या फिर ऑप्शन नंबर डी नन होगा। तो इसका जो आंसर होगा वो हो जाएगा आपका option number B, Q V B, यानी ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है।
अगला सवाल हमारा the expansion for Lorentz forces. आपको मालूम है लॉरेंज फोर्स आपने पढ़ा है, तो ये भी देखिए क्या एक डायरेक्ट क्वेश्चन है, इसके लिए मैं आपको इसका सिर्फ डायरेक्ट आंसर बताऊंगा कि एफ बराबर क्या होता है, क्यू ई, ठीक है, B plus B into B, option number C correct answer, ठीक है। अगला सवाल हमारा what is the value of angle of dip. देखिए एंगल ऑफ डी का एंगल ऑफ जो डिप हमारा मैग्नेटिक इक्वेटर वैल्यू हमेशा क्या होता है, याद रखिएगा जीरो होता है। जो चुंबकीय विषुवत रेखा पर जो नमन कोण का वैल्यू होता है वो हमेशा zero degree, always zero degree, ठीक है। अगला जो हमारा क्वेश्चन है कि when the angle of a dip at a place where the horizontal component of the earth magnetic field is equal to the vertical component. जो एंगल ऑफ डिप ऐसा प्लेस पर रखा हो जहाँ पर horizontal component of earth magnetic field किसके बराबर है, वर्टिकल कंपोनेंट, तो वहाँ पर जीरो डिग्री होगा, थर्टी डिग्री होगा, फोर्टी फाइव डिग्री या फिर आपका नाइन्टी डिग्री होगा। तो देखिए यहाँ पर क्या होता है, एंगल ऑफ डिप का जो वैल्यू होता है वो नाइन्टी डिग्री होता है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सवाल है कि the magnetic lines of force inside a bar magnet do not exist, depend on area of cross section of bar magnet, या फिर are from north pole to south pole of the magnet, या फिर आपका are from south pole to the north pole, यानी एक छड़ चुंबक के अंदर जो बल की चुंबक रेखाएं होती हैं, ठीक है, वो मौजूद नहीं है। बार चुंबक के अनुप्रस्थ काट के क्षेत्र पर निर्भर करता है, चुंबक के नॉर्थ पोल से साउथ पोल या फिर चुंबक के साउथ ध्रुव से लेकर नॉर्थ ध्रुव के तक होता है। तो एक इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा आपका are from south pole to north pole of the magnet, यानी चुंबक के साउथ ध्रुव से लेकर नॉर्थ ध्रुव तक, यानी ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका, ठीक है। अब हमारा जो अगला सवाल है कि मैग्नेटिक एलिमेंट्स ऑफ अर्थ, यानी पृथ्वी के चुंबकीय जो तत्व है वो क्या होते हैं, iron, nickel, cobalt, aluminium, silver and gold, या फिर three quantity that describe magnetic behaviour of the earth, यानी ना, या फिर नन ऑफ these, यानी पृथ्वी के चुंबकीय तत्व कौन है, लोहा, निकल या कोबाल्ट, या फिर आपका एल्युमिनियम, चांदी और सोना, या फिर आपका तीन राशियां जो पृथ्वी के चुंबकीय व्यवहार का वर्णन करती है, या डी इनमें से आपका कोई नहीं। तो देखिए इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो होगा option number C, three quantity that describe magnetic behaviour of the earth, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल देखिए ए फिफ्टी एम एच, ठीक है, coil carries a current of four ampere, the energy stored in it joule is zero point four joule, four joule, eight joule या फिर जीरो पॉइंट जीरो फोर जूल। देखिए क्या ये क्वेश्चन आपका कैलकुलेटिव है, आप सभी छात्र जो भी एनर्जी का फॉर्मूला लगा के देखिए क्या करिए इसको कैलकुलेट कर सकते हैं, और जो इसका आंसर निकालिएगा तब क्या निकलने वाला है, जीरो पॉइंट फोर जूल, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर इसका करेक्ट आंसर है। अगला हमारा सवाल है the polarity of induced EMF is found by Biot Savart law, Fleming right hand rule, Lenz rule या फिर एम्पियर सर्किटल लॉ। प्रेरित विद्युत वाहक बल की ध्रुवता किसके द्वारा पाई जाती है, ठीक है, बायोट सावर्ट लॉ आप हिंदी में पढ़ ली, इंग्लिश में पढ़ ली, दोनों का उच्चारण देखिए क्या होना है, जो प्रोनाउंसिएशन करिएगा तब सेम ही होगा। और इसका जो आंसर होगा कि जो आपका पोलरिटी होता है इंड्यूस्ड ईएमएफ का किसमें पाया जाता है, आपका पाया जाता है ये लेंज लॉ में, ठीक है, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है।
अगला सवाल हमारा ट्वेंटी नंबर कि a proton, a deuteron and a alpha particle have equal kinetic energy, compare the radius of their path when a normal magnetic field is applied. तो देखिए एक प्रोटॉन है, एक ड्यूट्रॉन है, एक अल्फा पार्टिकल है, सबका काइनेटिक एनर्जी क्या है, सबका सेम है। हमको इनका क्या करना है, आपका क्या करना है, रेडाई का क्या करना है, पाथ है, ठीक है, कंपेयर करना है नॉर्मल मैग्नेटिक फील्ड जब अप्लाई होता है तब। तो देखिए जब आपका इसको वैल्यू कैलकुलेट करिएगा तब आपका क्या वैल्यू निकलेगा, one is to root two is to one, यानी ऑप्शन नंबर जो बी है आपका वो। हमारा ट्वेंटी नंबर जो सवाल है कि a current of ten ampere is passing through a long wire which has semi circular loop of the radius twenty centimetre as shown in the figure, magnetic field produce at the centre of the loop is. यहाँ पर इस फिगर में जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगा वो सेंटर पे, उसका जो सेंटर प्रोड्यूस होगा, ठीक है, लूप पे, उसका वैल्यू आपको कैलकुलेट करना है। तो देखिए ये क्वेश्चन भी आपको बनाना पड़ेगा। अगर आप इस क्वेश्चन का आपको सॉल्यूशन चाहिए तो आप हमारे YouTube channel new way academy पे ज्वाइन हो जाइए। आप इस वीडियो के सेक्शन बताइएगा कि अगर आपको चाहिए, आपको सारा का सारा सॉल्यूशन चाहिए, फुल डिटेल में चाहिए, तो मैं आपको वहाँ पर बता दिया जाएगा, ठीक है। तो फिलहाल अभी जो इसका आंसर होगा वो आप जान लीजिए कि ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। हिंदी के छात्र छात्रा ऐसे टिक कर लीजिए ऑप्शन नंबर बी। अगला जो हमारा क्वेश्चन है, a current of two ampere flows in a system of circuit. यहाँ पर दो एम्पियर का क्या हो रहा है, करंट फ्लो हो रहा है कंडक्टर में। यहाँ पर वैल्यू कैलकुलेट करना है, P D V A minus B का जो वैल्यू होगा वो क्या करना है, कैलकुलेट करना है। तो देखिए ये जो क्वेश्चन है ये भी आपको क्या करना पड़ेगा, कैलकुलेट करना पड़ेगा। जब आप कैलकुलेट करिएगा तो इसका जो वैल्यू निकलेगा ऑप्शन नंबर बी, यानी plus B plus one B का वैल्यू निकलने वाला है। अगला सवाल है, why is the Wheatstone bridge more accurate than other method of measuring resistance, ठीक है। जो व्हीटस्टोन ब्रिज है वो क्यों अलग, जो अदर मेजरिंग रेजिस्टेंस है उससे क्यों बेटर है, ठीक है, क्यों अधिक तुलना में क्या है ये ज़्यादा है, ठीक है। तो इसका it is a null method, is based on Kirchhoff's law, Kirchhoff's law, it has four resistance, it does not involve Ohm's law. तो इसमें से आपको बताना है कि इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। तो देखिए इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा it is a null method, यानी ये क्या है, शून्य विधि है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका हम क्या करेंगे, करेक्ट टिक कर लेंगे, ठीक है। देखिए अब हमारा अगला सवाल है कि थ्री थ्री इक्वल कैपेसिटर, या तीन कैपेसिटर जिनका वैल्यू इक्वल है, each with capacitance C are connected as shown in the figure. आपको देखा कनेक्टेड कैसे किया हुआ है। Then what is the equivalent equivalent capacitance between A और बी। ए और बी के बीच में जो इक्वल इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस होगा उसका वैल्यू क्या करना है, आपको कैलकुलेट करना है। तो देखिए जब आप इसका वैल्यू कैलकुलेट करिएगा तो आपको क्या मिलेगा, ऑप्शन है जो थ्री सी, इसका क्या वैल्यू निकलेगा थ्री सी, यानी ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। अगला सवाल है, देखिए ये भी आपको बनाना पड़ेगा कि बेसिक सॉल्यूशन आपको चाहिए तो आप YouTube चैनल जुड़ सकते हैं, ठीक है, वहाँ पर आपको बता दिया जाएगा। In the basis C S C L crystal crystal structure C S plus and C L minus are arrange in a B C C configuration as shown in the figure. The net electrostatic force exerted by the eight C S plus ion on the C L minus is, यानी आपको यहाँ पर वैल्यू क्या करना है, कैलकुलेट करना है। तो देखिए जब आप कैलकुलेट करिएगा तब इसका वैल्यू क्या पाइएगा पता है, जीरो, यानी ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है।
अगला सवाल हमारा कि what is the angle between electric field and equipotential surface. Angle equi electric field और इक्विपोटेंशियल सरफेस के बीच में एंगल का जो वैल्यू होता है वो आपको बताना है। तो ये आपको मालूम होना चाहिए इसका जो वैल्यू होता है वो ऑलवेज क्या होता है, 90 डिग्री होता है। तो ये ऑप्शन नंबर ए इसका क्या हो जाएगा, टिक हो जाएगा, ठीक है। अब हमारा जो अगला लास्ट सवाल है कि when a magnet is in moved with its north pole, ठीक है, towards a closed coil, the near end of the coil acts as north pole, south pole, positive charge या नेगेटिव। यानी जब एक चुंबक को उसके नॉर्थ ध्रुव के साथ बंद कुंडली की ओर लाया जाता है तो कुंडली का निकटवर्ती सिरा इस प्रकार कार्य करता है, उत्तरवर्ती ध्रुव के, दक्षिणी ध्रुव या धनात्मक आवेश के या फिर ऋणात्मक आवेश के रूप में कार्य करता है। तो देखिए इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा आपका नॉर्थ पोल यानी उत्तरी ध्रुव। तो देखिए ये थे आपके पूरे आपके जो सॉल्यूशन थे मॉडल सेट पेपर वन का आपका पूरा डिस्कशन है। अगर आपको बाकी सेट के भी डिस्कशन चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा, मैं आपको वहाँ मैं आपको वीडियो बनाकर प्रोवाइड कर दूंगा। और अगर आपको फुल डिस्कशन चाहिए कि कैसे सबका वैल्यू कैसे करके हम कैलकुलेट करेंगे, ठीक है, जितने सारे सॉल्यूशन है, तो आपको हमारे YouTube channel new way academy जुड़ जाइएगा, मैं आपको वहाँ पर भी प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है। तो आशा करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छा लगा। वीडियो अच्छा लगे तो अपने दोस्तों को जरूर शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर न्यू आए तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और जितना हो सके वीडियो को अपने दोस्तों को जरूर शेयर जरूर कर दीजिएगा, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं अपने अगले वीडियो पे, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।